हेलो एवरीवन, आज हम बनाने वाले हैं poha की nasta. आप इस तरह से poha एक बार ज़रूर ट्राई करें, ये बहुत ही इजी और टेस्टी रेसिपी है। चलिए आज की रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरा poha, एक मीडियम साइज़ के प्याज को बारीक काट कर लिया है, थोड़ा सा करी पत्ता, आधा नींबू, हरी मिर्च और गाजर लिया है। अगर आपको गाजर नहीं डालने हैं तो आप इसकी जगह पे पतले पतले आलू को कट करके ले सकते हैं। अब इसमें थोड़े से मूंगफली हम लेंगे। सबसे पहले हम poha को धो लेंगे। इसके लिए आप पोहे को एक बड़े बर्तन में डाल दें और आप थोड़े मोटे साइज़ वाला poha ले, बहुत ज़्यादा पतला वाला poha ना ले, नहीं तो वो पानी में डालते ही गल जाएगा। जो मीडियम साइज़ के poha आते हैं आप उसे ले। अब इसमें पानी डालें और इसे आप एक बार अच्छी तरह से धोकर इसका सारा पानी आप ड्रेन करके निकाल लें। मैंने इसका सारा पानी निकाल दिया है। अब इसे हम एक प्लेट में अच्छी तरह से फैला देंगे। अगर इस तरह से हमने इसे छोड़ दिया तो poha एक दूसरे से चिपक जाएगा, जिससे आपका poha खिला खिला बिल्कुल नहीं बनेगा। इस तरह से आप थाली में अच्छी तरह से फैला दें। अब हम आगे चलते हैं। एक पैन को अच्छी तरह से गर्म करें और उसमें तेल डाल दें और तेल को अच्छी तरह से गर्म हो जाने दें। सबसे पहले हम इसमें मूंगफली फ्राई करेंगे। मूंगफली को मीडियम फ्लेम में एक मिनट के लिए अच्छी तरह से फ्राई कर लें। मूंगफली में गोल्डन कलर आ चुका है। अब इसमें हम करी पत्ता डालेंगे। हम मूंगफली को निकाल कर अलग प्लेट में नहीं रखेंगे। आप इस तरह से एक बार ज़रूर ट्राई करके देखें। मूंगफली बिल्कुल सॉफ्ट नहीं होता, ये क्रंची ही रहता है लास्ट तक। करी पत्ता को कुछ सेकंड के लिए तेल में जलने दें। अब इसमें हम हरी मिर्च डालेंगे, एक मीडियम साइज़ के प्याज डाल दें और थोड़े से इसमें गाजर डाल दें और इन सारी चीज़ों को हम मीडियम फ्लेम में फ्राई करेंगे। अब इसमें स्वाद अनुसार आप नमक डाल दें और यहाँ पे वन फोर्थ चम्मच हल्दी डाल दें और इसे अच्छी तरह से मिला लें। मैंने यहाँ पे करी पत्ता डालने के बाद राई डालना भूल गई थी, इसीलिए यहाँ पे मैंने वेजिटेबल को साइड करके यहाँ पे वन फोर्थ चम्मच सरसों के दाने लिए हैं, यानी कि मस्टर्ड सीड। और इसे कुछ सेकंड के लिए आप उसमें तेल में फ्राई होने दें और इसे उसके बाद मिला लें। आप ध्यान रखिए, इसे करी पत्ता डालने के बाद ही आप ऐड कर लें। मैंने स्किप कर गया था इसलिए मैंने इसे बाद में डाला है। अब इसे अच्छी तरह से मिला लें और इसे मीडियम फ्लेम में बीच-बीच में मिलाते हुए सॉफ्ट हो जाने तक पकने दें। लगभग पाँच से सात मिनट फ्राई होने के बाद आप देख सकते हो ये अच्छी तरह से सॉफ्ट हो चुका है प्याज और गाजर। अब इसमें हमने जो धोकर poha रखा था उसे डालेंगे। आप देख सकते हो ये बिल्कुल एकदम खिला खिला सा है। अब इसमें दो छोटी चम्मच आप चीनी डाल दें और इसमें हम आधा नींबू का रस डालेंगे और इन सारी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे।
इसे अच्छी तरह से मिलाते हुए बस दो मिनट के लिए हम मीडियम फ्लेम में और पकने देंगे। दो मिनट हो चुका है, अब इसका फ्लेम हम बंद कर देंगे। आप देख सकते हो poha कितना सॉफ्ट हमारा बना है। आप इस तरह से poha ज़रूर ट्राई करें, आपके भी poha एकदम खिले खिले बनेंगे। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye, take care and thank you for.